मेरा ये दो मिनट का क्लीनअप आपके चेहरे पे बहुत ही गजब का निखार लेके आने वाला है। अगर आपके पास में पार्लर जाने का टाइम नहीं है या फिर आपका बजट नहीं है तो दो मिनट बस आप ये वाला क्लीनअप अपने चेहरे पे कर लेना और इस क्लीनअप के सामने आप महंगा फेशियल भी भूल जाओगे। इतना गजब का निखार, इतना अच्छा ग्लो आपके चेहरे पे आने वाला है। जब आप ये वाला क्लीनअप अपने चेहरे पे करोगे, आपको मेकअप करने से पाँच से दस मिनट पहले करना है और उसके बाद आपको मेकअप करना है, जो आपको पूरी वीडियो में देखने को मिलेगा मैं किस तरीके से आपको बता रही हूँ। तो आप ये वाले स्टेप ज़रूर फॉलो करें। सबसे पहले क्या करना है, वो जो मैं अभी क्लीनअप कर रही थी वो मैं आपको बता रही हूँ कि आपको आगे बताने वाली हूँ कि ये क्लीनअप आपको किस तरीके से करना है। लेकिन क्लीनअप करने से पहले आपको करना है अपने चेहरे को अच्छे से साफ। जैसे कि मैं आपको हर बार बोलती हूँ, जब आप कोई भी पैक लगाया करें अपने चेहरे पे, मेकअप किया करें, तो उससे पहले अपने चेहरे को अच्छे से धोया ज़रूर करें। तो यहाँ पे मैं अपने चेहरे को कर रही हूँ अच्छे से क्लीन और उसके बाद मैं करूँगी अपने चेहरे पे क्लीनअप। सिर्फ दो मिनट का क्लीनअप है और उसी से आपको दिखाऊंगी कि जब आप हल्का सा, मतलब आप लाइट मेकअप कर सकते हो, आप हैवी मेकअप कर सकते हो, ये आपके ऊपर निर्भर करता है कि आप कैसा अपने मतलब ड्रेस के अकॉर्डिंग कैसा मेकअप करना पसंद करते हो। तो यहाँ पे मैंने दो मिनट के लिए फेस वॉश से की थी मसाज। मसाज करने के बाद अब मैं अपने चेहरे को पानी से अच्छे से धो लेती हूँ। तो यहाँ पे चेहरा धोने के लिए मैंने लिया है नॉर्मल पानी। तो देखिए यहाँ पे जो मैंने फेस वॉश लिया है अपना चेहरा साफ़ करने के लिए, पहले मैं आपको दिखाती हूँ। जैसे कि मैंने फेस वॉश से हल्के हाथों से एक मिनट के लिए मसाज की थी और एक मिनट मसाज करने के बाद अब मैंने सादा पानी से अपने चेहरे को धो लिया। तो इससे क्या है ना, जो मेरे चेहरे की गंदगी थी पूरी तरीके से क्लीन हो चुकी है, मेरा चेहरा पूरी तरीके से साफ़ हो चुका है। अब मैं जो भी अपने चेहरे पे लगाऊंगी उसका रिजल्ट अच्छा मिलेगा। तो चेहरा साफ़ करने के लिए मैंने यहाँ पे लिया था गुड वाइब्स का Ubtan Insta Glow face wash. ये फेस वॉश हमारे स्किन को चाम देता है, इसके साथ में स्किन को डीपली क्लीन करके रिफ्रेश करता है और स्किन को ग्लोइंग और ब्राइट बनाने में भी हमारी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है। चेहरा साफ़ करने के बाद और चेहरे को धोने के बाद आपको लेना है एक पका हुआ टमाटर। टमाटर लेने के बाद उसे आप अच्छे से धो लीजिए और आप उसे बीच में से इस तरीके से कट कर लीजिए स्लाइस में। कट करने के बाद आपको लेना है कॉफ़ी पाउडर। तो ये मैंने खाली वाला पैकेट ले लिया, तो अब मैं दूसरा लेके आई हूँ। इसे कट करके इसमें से एक चम्मच कॉफ़ी पाउडर लेके आप किसी भी खाली बाउल के अंदर या प्लेट के अंदर जिस तरीके से मैंने डाला है डाल दीजिए और टमाटर को इस तरीके से इसमें लगा लीजिए। लगाने के बाद अब आपको हल्के हल्के हाथों से अपने पूरे चेहरे की करनी है मसाज। ये मसाज आपको तब तक करनी है जो आपने टमाटर की स्लाइस ली है ये पूरी तरीके से ख़त्म नहीं हो जाती। लेकिन मसाज करते समय आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, आपको अपने चेहरे पे बहुत ज़्यादा रगड़ के मसाज नहीं करनी है, एकदम स्मूथली और हल्के हल्के हाथों से सर्कुलर मोशन में आपको ये मसाज करनी है। तो देखिए मसाज करने के आपको कितने फ़ायदे होने वाले हैं। आपको अलग से स्क्रब करने की अपने चेहरे पे बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। ये बहुत ही अच्छा एक स्क्रब का भी काम करेगा जो आप टमाटर और कॉफ़ी पाउडर से अपने चेहरे पे मसाज कर रहे हो।
इसके साथ में आपको लास्ट में पैक लगाने की भी ज़रूरत नहीं है। अगर आपके पास में इतना टाइम नहीं है और आपको फटाफट से अच्छे से तैयार होना है तो यही मसाज आपका एक फेस पैक का भी काम करेगी। और जितना फेस पैक लगाने के बाद आप दस से पंद्रह मिनट उसके लिए देते हो, उसे लगाने के बाद उसे छोड़ते हो, फिर उसके बाद उसे साफ़ करते हो, तब जाके आपके चेहरे पे निखार आता है। लेकिन ये टमाटर और कॉफ़ी पाउडर की मसाज है, ये स्क्रब के साथ साथ आपके फेस पैक का भी काम करेगी। आपके चेहरे पे उतना ही गजब का निखार आने वाला है जितना दस मिनट आप किसी भी पैक को अपने चेहरे पे लगा के छोड़ते हो और उसके बाद चेहरा साफ़ करते हो तब आपको लगता है। तो देखिए मैं आपको दिखा भी रही हूँ, आप देख सकते हो स्किन यहाँ से कितनी ज़्यादा ग्लोइंग ग्लोइंग लग रही है मेरी, जहाँ से मैंने इस पैक को हटाया है। मसाज आपको कम से कम दो से तीन मिनट के लिए करनी है। अगर आपकी स्किन को जो मैंने कॉफ़ी पाउडर लिया है ये सूट नहीं करता है तो आप इसकी जगह या तो शुगर पाउडर ले लीजिए, जो नॉर्मल चीनी होती है जिसे हम चाय या फिर दूध में डालते हैं, उसे अच्छे से पीस लीजिए, उसका पाउडर बना लीजिए। तो जिस तरीके से मैं टमाटर टमाटर में मतलब कॉफ़ी पाउडर लेके मसाज कर रही हूँ, आप इसकी जगह शुगर पाउडर लेके भी मसाज कर सकते हो। शुगर पाउडर अगर आपकी स्किन को सूट नहीं करता है तो इसकी जगह आप ले सकते हो जो मैंने आपको बताया था बेसन। बेसन नॉर्मल होता है, हर किसी की स्किन को सूट करता है, तो दोनों में से कुछ तो करता होगा, तीनों में से मतलब, तो आप लेके लगा सकते हो। तो मसाज करने के बाद मैंने क्या किया, जो मैंने मसाज करी थी ना अभी, ये मैंने दो से तीन मिनट के लिए मसाज करी थी। उसके बाद मैंने अपने चेहरे को नॉर्मल पानी से अच्छे से साफ़ कर लिया, धो लिया। चेहरे को मैंने ड्राई नहीं किया, चेहरे को मैंने गीला ही छोड़ दिया। उसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है टोनर। तो देखिए टोनर लगाना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। बहुत सारे लोग टोनर यूज़ नहीं करते हैं, लेकिन मैं आप मैं आपको रिक्वेस्ट करूँगी कि आप टोनर ज़रूर लगाया करें। आने वाले टाइम में आप बहुत सारी ऐसी स्किन प्रॉब्लम्स होती हैं जिनसे आप बच के रह सकते हो और आपकी स्किन पर वो नहीं दिखाई देंगी अगर आप डेली टोनर अपने चेहरे पे यूज़ करते हो तो। टोनर लेकर मैंने अपने पूरे चेहरे पे स्प्रे किया और मैंने हाथों से इस तरीके से उसे ड्राई किया। जो मैंने यहाँ पे टोनर लिया है ये है गुड वाइब्स का उपटन इंस्टा ग्लो टोनर। ये टोनर किस तरीके से हमारी स्किन पे काम करता है, ये टोनर स्किन को डिटॉक्सीफाई करता है, साथ में स्किन कॉम्प्लेक्शन को ब्राइट करने में हेल्प करता है और ये टोनर हाइड्रेशन और नरिशमेंट को भी बूस्ट करता है, साथ में पोर्स को डीपली क्लीन करता है और इसके साथ में सन की तरह ग्लो देने में भी हेल्प करता है। तो देखिए चेहरे को साफ़ करना, चेहरे पे क्रीम लगाना, चेहरे पे टोनर लगाना, चेहरे पे फेस मास्क लगाना, ये जितने ज़्यादा ज़रूरी हैं उतना ही ज़्यादा ज़रूरी है चेहरे पे फेस सीरम लगाना। अब मैं यहाँ पे लगा रही हूँ फेस सीरम। जो मैंने यहाँ पे फेस सीरम लिया है ये है गुड वाइब्स का उपटन इंस्टा ग्लो फेस सीरम। इसके अंदर हर्ब्स और मिनरल्स हैं जो कि स्किन को सॉफ्ट और नरिश करने में हमारी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करते हैं। इसके साथ में ये जो सीरम है डीपली मॉइस्चराइज करता है और स्किन कॉम्प्लेक्शन को इम्प्रूव करने में भी हमारी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है। आपको थोड़ा सा फेस सीरम लेना है, लेने के बाद आपको इस तरीके से अपने पूरे चेहरे पे लगा के और हल्के हल्के हाथों से आपको मसाज देनी है।
और ये है सीरम की पैकेजिंग, आप पैकेजिंग देख लीजिए। अगर आपको ये तीनों ही प्रोडक्ट्स लेने हैं, इन सब का लिंक आपको मिल जाएगा नीचे डिस्क्रिप्शन में, तो वहाँ से आप इन्हें बाय कर सकते हो।
और देखिए अभी Purplle Navratri Sale चल रही है जो कि है फिफ्टी परसेंट ऑफ तक, और ये रहेगी आपकी ट्वेंटी फोर से थर्टी सितंबर तक।
इतना क्लीनअप करने के बाद आप हल्का सा भी मेकअप अपने चेहरे पे करते हो, जैसे कि आप डेली में करते हो, जैसे कि लिपस्टिक लगाना है, अगर आपको आई शेडो पसंद है तो आप अपना हल्का सा आई मेकअप भी कर सकते हो। अपनी आईब्रोज़ को थोड़ा सा शेप कर लीजिए, थोड़ा सा मस्कारा लगा लीजिए और अपनी लिपस्टिक लगा लीजिए हल्का सा, मतलब अगर आप रेडी होते हो और अच्छी सी कोई भी आउटफिट पहनते हो तो आप बहुत ज़्यादा सुंदर लगने वाले हो। आपके चेहरे पे उतना ही गजब का निखार आएगा, आपको बिल्कुल ऐसा नहीं लगेगा कि आपने घर की ही चीज़ों से अपना दो मिनट का क्लीनअप अपने चेहरे पे किया है। आपको बिल्कुल ऐसा लगेगा देखकर कि आपने बहुत ज़्यादा महंगा फेशियल अपने चेहरे पे कराया है और उससे आपके चेहरे पे इतनी गजब की चमक आई हुई है। तो आज की वीडियो अगर आपको पसंद आई हो, आज की वीडियो देखकर आपको हेल्प मिली हो, तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और आप सभी लोग मुझे फेसबुक, इंस्टाग्राम दोनों जगह फॉलो कर लेना। दोनों जगह मेरी आईडी है natural Pooja, जो मैंने नीचे मेंशन की हुई है। तो देखिए मैं हो गई फटाफट से रेडी।